अ, जी, मेरा नाम rani rangili है, मैं राजस्थान से हूँ और अ, डांसर, एक्टर और अ, मेरी खुद की कंपनी भी है, म्यूज़िक कंपनी रानी कैसेट। जी।
किससे प्रेरणा मिली जो इस फील्ड में आए आप?
अ, अ, मेरी मम्मी के दुख देखते हुए मैं वो देख के ही बस बनी हूँ और माधुरी जी से मैंने मतलब उनको फॉलो किया है मैंने, उनसे प्रेरणा मिली मुझे कि मैं ये लाइन में।
थोड़ा सा अपने बारे में कुछ दर्शकों को खुल के बताएंगे कि कौन सा मतलब किस वक्त आपने इस इसमें कदम रखा डांस में और संगीत के अंदर, क्या उम्र थी?
अच्छा। तेरह चौदह साल की थी मैं जब इस लाइन में आई हूँ। तो जब मैं छोटी थी तब भी मेरे पापा शांत हो गए थे, डेथ हो गई थी पापा की। तो मेरी मम्मी ने, हम दस बहन भाई हैं, तो बड़ी मुश्किल से हमें पाल पोस के बड़ा किया है मम्मी ने। तो ये दुख देखते हुए मैंने ये लाइन चुनी है कि मैं कुछ बनूँ। हुनर तो मेरे में बचपन का ही है, तो मैं इस लाइन में यही बनना चाहती थी कि मैं कुछ बनूँ, परिवार के लिए कुछ करूँ और ढेर सारा पैसा कमाऊँ, उनको जो खुशी मिलनी चाहिए वो खुशी दे सकूँ, बस इसीलिए मैंने ये लाइन चुना है।
आपका नाम बहुत अलग है, ये नाम कैसे पड़ा, ये थोड़ा उस बारे में बताएं।
जी। नाम इसलिए पड़ा कि अ, मेरा जो शो होता है, मतलब जैसे पहले शो होते थे मेरे, छोटे मोटे शो होते थे पहले जब मेरी शुरुआत थी, तो मेरे गुरु हैं गोपाल जी गुजर, जिन्होंने मुझे मंच पे देखा तो मेरा एक अलग ही एक्ट था, अलग ही डांस था। राजस्थान में बिल्कुल डिफरेंट डांस लेके आई थी मैं। तो वो देखते हुए रानी मेरा नाम ऑलरेडी है, तो उन्होंने सोचा क्यों ना अ, इनके जो लटके झटके देखते हुए rani rangili सरनेम लगा दिया।
अच्छा, आपके डांस तो सच में अलग हैं।
जी।
जो राजस्थानी डांस है, जो हरियाणी डांस होते हैं, क्या कुछ अलग उसमें अलग करना चाहिए, ऐसा आपको लगता है कि बदलाव होना चाहिए उसके अंदर?
नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, हरियाणा की मैं नहीं बोल सकती। दूसरी हमारा जो राजस्थान है वो बहुत अच्छा है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो चेंज होना चाहिए।
अच्छा, आपको फ्यूचर में अगर रियलिटी शो में कहीं जाने का अवसर मिले तो?
बिल्कुल, ऐसा मौका मुझे मिलता है तो मैं सबसे पहले जाना चाहूँगी और मेरा जो हुनर है वो मैं दिखाना चाहूँगी बड़े पर्दे पे।
कुमार जी, आप बताइए कि खास करके आपका इनके साथ पर्सनल रिलेशन और प्रोफेशनल दोनों ही रहा है,
प्रोफेशनल बहुत ही अच्छा रहा, पर्सनल भी बहुत ही अच्छा रहा। वैसे सात साल से एक साथ से जुड़े हैं हम, और जब से मैं जुड़ा इनके साथ तो फर्स्ट में एक गाने के थ्रू ही मैं मिला था इनसे। तो फर्स्ट ही गाना हमारा ब्लॉकबस्टर हिट हुआ, जो टाइटल हरियाला बना, राजस्थान का बहुत ही फेमस सॉन्ग है। तब से बस पीछे मुड़ के नहीं देखा, जो भी गाने किए सारे ब्लॉकबस्टर सॉन्ग है और बिल्कुल मिलियंस में व्यूज़ हैं यूट्यूब पर। और रानी जी जैसी हैं अभी दिख रही है वैसी बहुत ही अच्छी, पर्सनली भी बहुत ही अच्छी है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है इनमें कि बहुत हार्ड वर्किंग है और बिल्कुल हर समय बस काम का सोचती है, कुछ नया करने का सोचती है।
इसके अलावा आगे आने वाले फ्यूचर में क्या आपने प्लान किया है कि रानी जी के साथ कुछ फिल्में करनी है, इसके अलावा म्यूजिक वीडियोज़ वगैरह?
बिल्कुल ढेर सारा काम करना है, अभी तो शुरुआत है।
कनौजिया जी, आप आए इनके लिए सबसे पहले आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप रानी जी के लिए आए। क्या कुछ विशेष कहना चाहेंगे इनके लिए आप?
देखिए, सबसे पहले तो once again wish you very congratulations.
Thank you, thank you sir,
और बचपने में हम कहानी सुनते थे अक्सर कि एक थी रानी, और मुझे नहीं मालूम था ये rani rangili होगी, और आज पहली मर्तबा इस रंगीली रानी को अपने साथ पा रहा हूँ, देख रहा हूँ, और बचपन की कहानी आज साक्षात्कार हुआ है, तो मैं अपने आप को बहुत शुक्रवार शुक्रगुजार मानता हूँ। और दूसरा ये कि जैसा इन्होंने जितना बोला अभी, तो इससे ये प्रतीत होता है कि वाकई ये अपने आप में बहुत कर्मठ है। और इनकी एक विशेषता मुझे ये लगी, वो ये कि बिना अश्लीलता के, बिना फुहड़ता के, बिना उलसुलुल कमर मटकाए ये एक अच्छा स्वदेशी अपना नृत्य दिखा रही, प्रदर्शन कर रही है, तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। तो ये वाकई काबिल तारीफ़ है। और राजस्थान का तो नाम ये ऊंचा कर ही रही है, साथ ही साथ देश विदेश का नाम भी ये तिरंगा फैला फहरा रही है हर जगह, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और इनकी यू एस पी ये कि इनकी सादगी, और सादगी को इतनी सहजता से आपके सामने पेशकश करना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, उम्दा बात है। तो मैं इसके लिए आपको बधाई देता हूँ।
thank you, thank you,
अगर आपको कभी मौका मिलता है राजस्थानी फिल्म करने का, खासकर रानी जी के साथ, क्या आप उस मौके को अपनाएंगे?
मैं बिल्कुल कमर मटकाऊंगा, बिना सोचे समझे, निसंदेह कमर मटकाऊंगा। <laughs>
रेनू जी,
जी। अ, जी बिल्कुल, मैं रानी जी के लिए आई।
आप आए, आपको शुक्रिया अदा, और पर्सनली होता है कि आप रानी जी से मिलने के लिए आए, और आप भी एज ए फिल्म प्रोड्यूसर हैं, एक एज ए एक्टर, और सबसे बात कि आप डॉक्टर हैं।
जी जी जी। और जी देखिए, स्पेशली रानी जी राजस्थान से हैं और मैं हरियाणा से हूँ, तो हमारा एक अलग ही केमिस्ट्री होगी दोनों की ना।
तो
और वुमेंस को तो आगे बढ़ना ही चाहिए और ये इतनी मेहनत कर रही हैं तो ऑफ कोर्स आप बहुत आगे जाओगी। और अ, मेरी बेस्ट विशेज़ हैं आपके साथ कि आप रियलिटी शो में कहीं बड़े पर्दे पे आओ और मतलब राजस्थान की एक लड़की धूम मचाए आगे ना।
thank you, thank you.
Best of luck.
आपके क्या क्या प्रोजेक्ट कुछ Bollywood में किए आपने? पूरा नाम क्या आपका?
Doctor Renu Saran.
या कुछ Bollywood में किए प्रोजेक्ट आपने?
आ, मैंने एक अ, जैसे रानी जी सोशली करती, मैंने भी एक सोशल मूवी की है, कन्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे। अ, एक अ, मेरी बेटा बचाओ बेटा पढ़ाओ एक कॉमेडी मूवी भी है, राजकुमार जी भी अ, देख चुके हैं वो मूवी। और कुछ एल्बम सॉन्ग हैं और अभी चल रहा है प्रोसेस में, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी आएंगे।
हरियाणवी गानों में कितने आपका प्रोफाइल है वे?
देखिए, मैंने अ, कुछ टाइम पहले किए थे, बीच में ड्रॉप कर दिया था, अभी फिर से स्टार्ट किया है। दो हज़ार अठारह के आसपास किए थे सॉन्ग्स।
अभी हाल ही में आपने दुबई का भी ट्रिप किया एज ए आईफा के तौर आईफा का पार्ट लेने के लिए,
हाँ, वो यस, वो आईफा में मेरा इनविटेशन था एज ए सेलिब्रिटी गेस्ट, तो आईफा में मैं गई थी। अभी मुझे रिसेंटली दिल्ली में टाइकून अवार्ड्स भी मिला, तो I am happy. मुझे भी कुछ करना है अभी इस लाइन में। <laughs>
सपना जो है एक आइडल मानी जाती है
तो आगे
जी जी।
हरियाणा में, तो आप कितना लाइक करते हो?
देखिए, स- अ, मैं सपना को बहुत लाइक करती हूँ।
जी।
सपना को मैं तो बहुत अ, मतलब पसंद ही करती हूँ क्योंकि वो बहुत मेहनती है। बहुत बचपन से उसने स्टेज पे डांस करना, और स्टेज पे डांस करना ऐसे ही नहीं है पब्लिक के सामने, उसने अपना हुनर दिखाया है और मेहनत की, अपनी मेहनत से आगे बढ़ी है, तो मैं तो अप्रिशिएट करती हूँ सपना चौधरी को।
और मैं इंटरप्ट करना चाहूँगा सपना चौ-, चौधरी, इनके साथ मैंने प्रॉपर एक आइटम नंबर किया, डांस आइटम नंबर। मेरी फिल्म आ रही, रिलीज़ होने को है, फिल्म का नाम है गुल्लू शादी मुबारक, जिसमें सपना और मैं ही हूँ फ्रेम में।
रानी जी, आपका कौन आइडल है Bollywood के अंदर डांस?
माधुरी दीक्षित।
वाह,
बचपन से ही फॉलो करती हूँ, उनको देख के एक्टिंग सीखी हूँ, उनको देख के डांस सीखी हूँ और सिंगिंग मेरे अंदर का ही जुनून है।
क्या बात है।
आप क्या प्रोफाइल है सर आपका?
मैं को स्टार हूँ रानी जी का और सारे गाने हमारे ब्लॉकबस्टर जोड़ी चलती है राजस्थान के
अच्छा,
फेमस जोड़ी हमारी राजस्थान।
अंदर, कुंवर महेंद्र सिंह और rani rangili.
सिंगिंग करते हैं आप भी?
एक्टिंग करता हूँ सर, और कभी कभी मौका मिलता है तो गाना भी गा लेता हूँ मैं, मौका नहीं छोड़ता हूँ। <laughs>
तो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, क्या कुछ खास है, किस लिए रखी है आपने?
बस राजस्थान के रंग और मुंबई में बिखेरना है और आप लोगों से खास मुलाकात, बहुत ही खुशी की बात है।
हाँ, ये बहुत बड़ी खुशी है हमारे लिए कि आपसे मिली हूँ मैं।
कोई अनाउंसमेंट है आज, नया खुलासा है कुछ?
ऐसा तो अभी कोई डिसाइड नहीं है, पर ज़रूर अगर कोशिश जारी है करेंगे कोई धमाका।
धमाका फिल्मों के जरिए होगा कि एल्बम के जरिए होगा?
अब कुछ भी हो सकता है धमाका, पर होगा ज़रूर।
फिल्म में एल्बम कुछ भी हो सकता है।
अच्छा, आप अब आपसे जा, जानना चाहूँगा, कोई राजस्थानी गाना जो आपको बहुत अच्छा लगता हो,
जी।
हम्म।
एक सुना दें आप आप दोनों।
कौन सा गाना जो हिट रहा है आपका?
जो आपका गाना हिट हुआ है।
जो आ,
सारे ही गाने हिट है वैसे तो।
कोई एक सुना दें।
हाँ, जो अभी मेरा सॉन्ग है, डीजे सॉन्ग है, ढाई सौ मिलियन पे है वो अभी, वो अभी बहुत ट्रेंडिंग में भी चल रहा है, वो गाती हूँ मैं।
जी।
हाँ,
आपने पहले भी बताया कि अपने म्यूजिक वीडियो में जो है कि खास करके वल्गर को आपने प्राथमिकता दी थी पहले, जिसको लेकर बहुत ही घमासान छिड़ा था राजस्थान में।
किस किसने कहा आपको?
नहीं, जैसा सुनने में मुझे आया था।
नहीं नहीं, आपने किससे पूछ के ये सवाल किया है? आप देखो पहले, वल्गरता हमने कभी नहीं किया मंच पे।
नहीं, मैंने सुना था कि आपके ऊपर एफ I R भी दर्ज हुए थे वहाँ।
नहीं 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 नहीं, आप आप सवाल ही गलत कर रहे हो ना, ऐसा कभी हुआ ही नहीं है ऐसा।
नहीं, लेकिन आपके ऊपर F I R F I R हुए थे, एफ I R.
नहीं नहीं, वो वो हुआ था पर वो मैटर अलग है, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं, ठीक है। दूसरी, आप बिना देखे कोई सवाल मत करो मुझसे प्लीज़, मतलब जो भी है आप।
नहीं, तो लेकिन उसका कारण तो आप बताएं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ था उस।
नहीं नहीं, कुछ नहीं नहीं नहीं, उसका कोई मैटर ही नहीं। आप जो सवाल कर रहे हो उसका कोई भी मैटर नहीं है। आप जो कह रहे हैं वल्गरता, वल्गरता तो हो ही नहीं सकता हमारे राजस्थान में। जो मैं लेके आई हूँ उसमें तो नहीं है। अभी नई लड़की जो आ रही है वो टी आर पी पाने के लिए कुछ भी कर सकती है। दूसरी, मेरे जो एल्बम है, मेरे जो स्टेज शो है, वो आम जनता अपनी फैमिली के साथ देख सकती है, उनको कोई ऐसा नहीं लगता कि या अभद्रता हो रही है या गलत हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
नहीं, अपना क्या है कि मेरा जो फ़र्ज़ है वो सवाल करने का, वो तो मैं आपसे पूछूंगा ही।
नहीं, वो बात आपकी सही है, आप जो सवाल करने वो सवाल करो ना, इनका सवाल का कोई मतलब ही नहीं है जो सवाल आप मुझसे कर रहे हैं।
अधिकांश ये होता है कि अपने चैनल के टी आर पी या फिर व्यूज़ के लिए इस तरह से कंट्रोवर्सी पैदा की जाती है।
नहीं नहीं, मुझे उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। वो मुझे इसलिए नहीं है टी आर पी की ज़रूरत कि मैं जो हूँ, जब सीडी चलती थी, सीडी चलती थी, डी वी डी सीडी, तब से मैं इस मार्केट में हूँ। जब मेरा शो होता था तब भी मुझे दो लाख ढाई लाख पब्लिक देखने के लिए आती थी, और आज जब सोशल मीडिया का जो ज़माना है, आज भी मेरे लिए वही पब्लिक आती है। तो मुझे आ, मेरी पब्लिक सिटी के लिए या टी आर पी के लिए मुझे ये सब गाली गलौच ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, अभद्रता करने की ज़रूरत नहीं है। मेरी एक अलग ही छाप है राजस्थान में। जब rani rangili आती है ना तो पूरी दुनिया एक साइड में होती है, rani rangili एक साइड में।
बिग बॉस का दरवाजा नहीं खटखटाया आपने कभी? वो नागौरी लड़की गई थी बिग बॉस में, आपको कभी न्योता नहीं आया, आपने जाना नहीं चाहा?
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं, अभी तो ऐसा कुछ आया नहीं ऑफर, और आएगा तो मैं ज़रूर करना चाहूँगी। और मेरा जो टैलेंट है और राजस्थान की जो रंग है वो बिग बॉस में मैं ज़रूर बिखेरना चाहूँगी।
एक बार गाने के जरिए बिखेर दीजिए, मैं वापस अपने सवाल पे आ रहा हूँ।
हम्म
<laughs> जी।
एक कब से भाव विभोर हो रहा है। <laughs> सुनाइए।
आपको भी राजस्थान जाना है।
हाँ।
कमरिया लचके है, दिल मारो धड़के, डीजे जोहर को बाजे, डीजे पर नाच लो, नाचो नाचो डीजे पर नाच लो। चढ़ती जवानी मांगे या पानी, डीजे जोहर को बाजे, डीजे पर नाच लो, नाचो नाचो डीजे पर नाच लो।
क्या बात है, एक नंबर।
बहुत अच्छा,
नाइस।
बहुत अच्छा गाना था आपका।
बहुत अच्छा।
इनमें एक खड़े हो जाइए ना, एक विजुअल चाहिए हम लोग को।
हाँ।
स्टैंडिंग।
नहीं नहीं, अभी अभी है कि अगर अंदर से सेटिंग होती है तो आपको बिग बॉस में जाने का मौका मिले अपने सेटिंग के द्वारा।
जी बोलो।
मतलब आपके हुनर के बलबूते पे
मैं आप सवाल समझिए आपसे पूछूंगा।
अरे बाबा, कहते हैं
जाएगी आप तो,
नहीं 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 जी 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 नहीं, ऐसा मैं कुछ
कि सब सेटिंग के द्वारा ही अंदर जाते हैं।
ये पूछ रहे हैं।
भी नहीं चाहती हूँ। दूसरी, मेरा जो हुनर है, मेरे में जो टैलेंट है, मैं उस पर ट्रस्ट करती हूँ और उसी के ज़रिए मैं जाना चाहूँगी और शॉर्टकट रास्ते में नहीं अपनाना चाहती हूँ, क्योंकि मैं राजस्थान की हूँ, राजस्थान की बेटी हूँ, राजस्थान का नाम कभी ख़राब नहीं करूँगी।
दुनिया तो कहती है कि ये सारे जो रियलिटी शोज होते हैं खास करके नेशनल चैनल्स के, वो पहले से ही कुछ ना कुछ सेट सेटअप करके रखते हैं।
वो होगा, अगर मुझे ऐसा करना होता तो मैं दस साल पहले ही आ जाती। मुझे ऐसा कुछ नहीं करना है, मेरे टैलेंट पे मुझे बहुत भरोसा है, तो उसके ज़रिए ही मैं जाना चाहूँगी बस।
कभी आपको ऐसा नहीं लगा है कि मान लीजिए कि आप कंटिन्यू होता है कि अपने शूटिंग में बिजी रहते हैं और सब आपको बोलते हैं कि यार जैसे गोरी ना गोरी गई उसी तरह मैं भी अंदर चली जाऊँ?
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है। मैं मेरे काम में बहुत बिजी रहती हूँ राजस्थान में, और मुझे इतना समय भी नहीं मिलता है कि मैं ये इस प्रोसेस इस प्रोसेस पे ध्यान दूँ। मुझे इतना वो नहीं रहता है, मुझे बहुत मतलब समय नहीं मिलता। मेरे शो बहुत ज़्यादा चलते हैं राजस्थान में, और मेरा खुद का जो चैनल है rani rangili यूट्यूब चैनल, मेरी खुद की म्यूज़िक कंपनी है, उस पर मुझे प्रॉपर ध्यान देना पड़ता है। मंथली मुझे तीन सॉन्ग या चार सॉन्ग उस पर रिलीज़ करने पड़ते हैं, तो अलग अलग जगह मेरा शूट रहता है, तो बस इसी पे मैं ध्यान देती हूँ।
बीच में तो आपको शायद एक बड़ी म्यूजिक कंपनी ने आपको ऑफर भी किया था, तो उस ऑफर को आपने क्यों ठुकराया?
जी। जो मेरा बजट था वो नहीं दे पाया, इसलिए मैंने नहीं किया। और मेरी फिर खुद की कंपनी है, तो इतना बजट मैं उससे ले रही हूँ, तो इससे अच्छा तो मेरी कंपनी में ही लॉन्च करूँ, बस ये वजह है।
अगर आप अभी आप जैसे मुंबई आई हैं, यहाँ पर अगर आपको ऑफर अगर मिलता है म्यूजिक कंपनी से कि आप हमारे लिए पर्सनली आप गाएं, म्यूजिक वीडियो बनाएं, तो क्या आप उसे स्वीकार करना चाहेंगी?
जी। हाँ हाँ, बिल्कुल, बड़ी कंपनी होगी तो बिल्कुल करना चाहूँगी मैं।
हो गया भाई खत्म।
हो गया बात।
हम्म? एक लास्ट क्वेश्चन है, क्या पूछूं क्या?
जी।
पूछ लो ना भाई, अच्छा पूछना भाई।
<laughs> पूछ डालो। हाँ।
हाँ मैडम को गुस्सा ना आए।
क्या आपके पर्सनल अफेयर को भी लेकर के बहुत चर्चा चलती है राजस्थान में, और कभी कभी तो आप सेट पे गाली भी दे देती हैं, खासकर अपने को स्टार को भी, ऐसा क्यों?
हाँ, ये तो हाँ, एक्चुअल क्या है, मतलब मेरा जो गुस्सा है, मुझे बहुत तेज़ गुस्सा आता है। मेरे को राजस्थान में जिद्दी के नाम से जाना जाता है। मेरे को बहुत गुस्सा आता है, मतलब गुस्सा आता है तो मैं खुद को भी नहीं संभाल पाती हूँ, इतना तेज़ गुस्सा आता है। मतलब जिसके साथ मैं सही हूँ उसके साथ बहुत अच्छी हूँ, जिसके साथ बुरी हूँ हद से ज़्यादा बुरी हूँ, जितनी आप सोच भी नहीं सकते, मतलब इतनी बुरी हूँ। और अफेयर का तो ऐसा है कि मैं अभी इस टॉपिक पे कुछ बात नहीं करना चाहती हूँ।
सुनने में तो ये भी आया है कि आप तो बहुत जल्दी एक पेयर में बनना चाह रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा तो कुछ
नहीं, ये मैंने सुना है कि राजस्थान में बहुत चर्चे में हैं आप लोग, आप लोग की जोड़ी।
वैसा कुछ नहीं है। मेरे पे जिम्मेदारी बहुत है, मुझे फैमिली को बहुत देखना है। अभी तक पापा नहीं है तो सब जिम्मेदारी मुझे देखनी है, इसलिए बस।
और रेनू जी आप क्या कहेंगे, मान लीजिए आप लोग को, आप दोनों को अगर एक साथ किसी रियलिटी शो में अगर भेजा जाता तो वहाँ आप दोनों का किस तरह का केमिस्ट्री देखने को मिलेगा?
जी, देखिए हमारी बहुत अच्छी केमिस्ट्री देखने को मिलेगी, क्योंकि ये राजस्थान से और मैं हरियाणा से, तो दोनों कनेक्टिविटी इतनी अच्छी है ना, तो अच्छी केमिस्ट्री देखने को मिलेगी। एक शांत और एक जिद्दी।
सपना की कहानी आपसे कुछ मिलती जुलती नहीं लगती है आपको लगता है?
रानी जी आपसे
आप मेरे से बोल रहे हैं?
आपसे, हाँ।
मेरे से?
हाँ हाँ
हाँ,
कहीं ना कहीं मेल नहीं खाती है।
नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है, उनका थोड़ा अलग है, हरियाणा का थोड़ा सा अलग है, हमारा राजस्थान बहुत आप समझ सकते हैं।
सिक्सटी से एटी परसेंट कैसे अलग है?
मतलब उन
हरियाणा वाली बाजू में बैठी है, बता दो।
नहीं, ऐसा नहीं है। आ, मतलब मैं हरियाणा में भी शो करती हूँ, ऐसी बात नहीं, हमारे राजस्थानी लोग रहते हैं, पर उनका थोड़ा अलग है, हमारे उस टाइप का नहीं होता डांस वगैरह, मतलब थोड़ा मर्यादा फैमिली वो होता है।
मैं कभी सपना जी से आपने मिले?
बुरा ना लगे किसी को, मैं किसी के लिए बुरा नहीं बोल रही हूँ, बस।
मैम, हरियाणा और राजस्थान में महिलाओं को घूंघट में रहना पड़ता है, उसमें आप लोगों को कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, आप बताना चाहेंगे?
नहीं नहीं, कोई समस्या नहीं है, घूंघट में रहना चाहिए, यही अपनी मर्यादा है, संस्कारी संस्कार तो इसी में है।
क्या बात है।